गुद मॉर्निंग स्टूडेंट, येस्टरे वी हैव स्टडी पेज नमबर थर्टी फोर, तूडे वी आर गोईंग टू स्टार्ट पेज नमबर थर्टी फाइव, दियर आर मैनी अदर टाइप्स ओफ हाउसीज, अब हम बात करेंगे कही तरह के कही प्रकार के हाउस होते है घर होते हैं ठीक है, उनके बारे में हम अब बात करेंगे नमबर फन पे ऐक कार्वा A house that moves on wheels is called कार्वा अब ये वह वाले घर न है, जो किस पे बने होते हैं? पहियों पे वील्स मतलब पहियों यह वो घर है जो पहियों पर चलते हैं उसे हम कारवा कहते हैं ओके next house boat a house that floats on water is called house boat अब यह वो वाले घर आगे जो पानी पर पानी पर होते हैं ठीक है उसको हम क्या बोलते हैं जो पानी के उपर चलते हैं तैर रहे हैं यह बनी ही ना house boat उसको हम यह वाले house बोलते हैं house boat वे घर जो पानी पर तैरते हैं उनको हम house boat कहते हैं next tent people who keep on moving from one place to another carry foldable houses called tents अब यह वो वाले घर आगे जो लोग इदर से उदर आते जाते रहते हैं ठीक है one place to another जो यहां से इदर उदर घूमते रहते हैं और उनके पास क्या होता है एक tent होता है जो अपने साथ वो तैर करके ले जाते हैं उसको हम tent बोलते हैं ठीक है next आया आप हमारा stilt house people living in areas where it rains heavily make houses on stilt अब यह वो वाले घर नहीं जिस जगा पर ज्यादा बारिश होती है heavy rain होती है ठीक है वहाँ पर वो ऐसे लोग रहते हैं जो बास के उपर गर बने होते हैं ठीक है यह देखो यह बास बने होई न यह घर बासों के उपर बने होते हैं जिसको हम stilt house बोलते हैं next page the people who live in very cold reason build a special type of house to live in अब जो लोग सबसे ज़्यादा थंडी जगा पर रहते हैं cold मतलब थंडी जगा पर ठीक है थंडी जगा पर रहते हैं उनके लिए क्या आता है build a special type of house एक special घर बनाता है ठीक है विशेश तरह का एक घर बनाता है जिसपे वो रहते हैं आगे a house made of snow is now as igloo उसको क्या बोलते हैं जो एक घर बनाता है special और वो किससे बनाता है snow मतलब बर्व से जिसको हम क्या बोलते हैं igloo the people who live in such houses are called eskimos और जो लोग उस वे रहते हैं उनको हम क्या बोलते हैं eskimos ओके